ऊधम सिंह नगर में खनन माफियाओं के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। पूरे जिले में कहीं न कहीं से अवैध खनन की खबरें तो आती रहती हैं। इसके अलावा अब खनन माफियाओं ने अवैध खनन में पकड़े गए वाहनों को वन टीम के साथ ही बंधक बनाकर छीन लिया। जैसे तैसे करके वन विभाग की टीम खनन माफियाओं के चंगुल से निकली और पुलिस थाने में आकर शिकायत दर्ज कराई। वन विभाग की टीम ने पूरे मामले में सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। पूरे मामले पर वन दरोगा आनंद सिंह डांगी ने बताया कि बाजपुर में दो अवैध खनन से लदी ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ा गया था, जिसके बाद उन्होंने वन विभाग को सुपुर्द कर दी थी। लेकिन जब वन विभाग के कर्मी अवैध खनन से लदी ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर चले तो तभी खनन माफियाओं ने रास्ता घेर कर ट्रैक्टर ट्रॉली छीन ली और मौके से फरार हो गए।
सुबह हम गश्त में थे तो हमारे वन क्षेत्र अधिकारी महोदय का फ़ोन हम पे आया कि आप इधर ये जोगीपुरा साइड चले जाइए। वहाँ तहसीलदार साहब ने कुछ गाड़ियाँ, ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ जो है खड़ी कर रखी हैं। तो हम मौके पर पहुँचे, उन्होंने हमें हमारी सुपुर्दगी में वाहन दिए। उसके बाद वो चले गए अपनी टीम के साथ। तो इनके द्वारा जो वाहन वाले हैं, इनके द्वारा हमारा रास्ता पूरा ब्लॉक करके ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ जो हैं वो जबरन छुड़ा ले गए। काफ़ी संख्या में लोग इकट्ठा हुए थे।
कितने वाहन थे ये?
वाहन, दो वाहन थे और दोनों ट्रैक्टर ट्रॉली आरबीएम से लदी हुई थी।
किस तरीके की?
कुछ ज़्यादा बदतमीजी नहीं हुई, कुछ हल्का हल्ला उल्ला थोड़ा धक्का मुक्की टाइप की की बस। कुछ ज़्यादा संख्या में थे तो हम चार चार पांच लोग थे, उस ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए।
बता दें कि बाजपुर के जोगीपुरा में तहसीलदार राजेंद्र सनवाल ने अवैध खनन की सूचना पर छापेमारी की, जहां तहसीलदार राजेंद्र सनवाल ने अवैध खनन में लिप्त दो ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ लिया। वहीं तहसीलदार ने पकड़ी गई ट्रैक्टर ट्रॉली पर अग्रिम कार्रवाई के लिए ट्रैक्टर ट्रॉली को वन विभाग की टीम के सुपुर्द कर दिया। जैसे ही वन विभाग के कर्मचारी ट्रैक्टर ट्रॉली को लेकर जा रहे थे कि खनन माफियाओं ने वन विभाग के कर्मचारियों का रास्ता रोक लिया, जिसके बाद खनन माफियाओं ने वन विभाग के कर्मचारियों से अभद्रता करते हुए ट्रैक्टर ट्रॉली छीन ली। इस पूरी घटना से अंदाजा लगाया जा सकता है कि खनन माफियाओं के कितने हौसले बढ़ गए हैं। फिलहाल पुलिस ने भी शिकायत दर्ज कर ली है और पूरे मामले की जांच में जुट गई है। Punjab Kesari टीवी के लिए ऊधम सिंह नगर से निजामुद्दीन शेख की रिपोर्ट।